हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं shanti joshi आज आपको सर्दियों में लगाए जाने वाले कुछ पौधे dikha rahi hun। और इस समय नर्सरी में काफ़ी मात्रा में फ्लावर Plant मिल रहे हैं और काफ़ी वैरायटी मिल रही है। और मैं भी कुछ पौधे खरीद के लेके आई हूँ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगी कि कौन सा पौधा मुझे कितने का मिला। और ये पौधे मैं सब अभी लगाऊंगी और लगाते हुए भी आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसे मैं लगाती हूँ और मेरे वहाँ बहुत अच्छी Flowering होती है। तो ये देखिए बरबीना के पौधे लेके आई हूँ, ये मुझे ट्वेंटी रुपीज़ का मिला और इसमें काफ़ी कलर वैरायटियाँ होती है। मनचाहा कलर आप ला सकते हैं, जैसे रेड, वाइट, मैजेंडा, पर्पल, कई कलर के इसमें डबल पैटर्न में भी है और डबल कलर में भी इसके Plant हैं। तो बहुत ही सुंदर सुंदर कलर इसमें आते हैं और सर्दियों का सबसे खूबसूरत फ्लावर, फ्लावर Plant है ये। छोटे से छोटे पॉट में आप इसे लगा सकते हैं। तो मैं ये कॉफ़ी Plant इसके लेके आई हूँ। और ये Plant देखिए वाइट में कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। ये petunia है और petunia के भी मैं ट्वेंटी रुपीज़ में लेके आई। और ये पॉइंसेटिया, पॉइंसेटिया भी मुझे वन फिफ्टी का मिला और ये मुझे सही रेट में मिला, नहीं तो टू हंड्रेड है, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड के ये Plant मिलते हैं। और देखिए ये कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। करीब एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया है मैंने इनको जब लेके आई थी और इस समय इतनी Flowering इसमें नहीं थी। मैंने इसे ऐसे ही धूप पे रख दिया था और इसमें Flowering भी काफ़ी अच्छी हो गई है अब। और अब मैं लगा रही हूँ इसे और लगाते हुए आप लोगों को दिखाऊंगी। तो ये डहेलिया मुझे फिफ्टी रुपीज़ में मिला था और बर्मीना मुझे ट्वेंटी रुपीज़ में, petunia मुझे ट्वेंटी रुपीज़ में और ये मुझे पॉइंसेटिया मुझे वन फिफ्टी का मिला था। तो इस ढंग से काफ़ी Plant मैं लेके आई हूँ और इसे लगाते हुए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस ढंग से मैं मिट्टी तैयार करती हूँ। और इसको जहाँ तक हो सके आप इसे मिट्टी के गमले में लगाएं, नहीं है तो प्लास्टिक में भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने कितनी मिट्टी तैयार कर ली है और मिट्टी मैं एक साथ ही सारी बना लेती हूँ और फिर Plant लगाती रहती हूँ। तो ये देखिए मैंने मिलाई है इसमें चालीस परसेंट गार्डन सॉइल, तीस परसेंट सैंड और तीस परसेंट कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार की है। फंगीसाइड के रूप में मैंने मिलाई है इसमें नीम की खली। जब भी आप कोई नया पौधा लगाएं तो उसके लिए मिट्टी अच्छी तैयार करें और एकदम मिट्टी हल्की और भुरभुरी होनी चाहिए। और देखिए मैं आज आपको petunia लगाते हुए dikha rahi hun। और जो जिस पॉट में भी आप लगाते हैं उसकी सफाई कर लें, उसको सुखा लें और तब आप उसे लगाना चाहिए।
देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। जब मैंने ले, जब मैं इसको लेके आई थी तो इतनी ज़्यादा Flowering नहीं थी इसमें, एक दो फूल खिल रहे थे। अब इसे काफ़ी दिन हो गए हैं मुझे लाए हुए, तो अब इतनी ज़्यादा इसमें Flowering भी हो रही है। तो ये सारे पौधे मैं हैंग करूँगी, हैंगिंग पॉट में लगा रही हूँ। आप चाहें तो वैसे भी लगा सकते हैं बिना हैंग करे, और हैंगिंग में भी ये बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। तो इसे petunia को आप किसी तरह से भी लगाएं हो जाता है। तो अब मैं ये मिट्टी जो मैंने तैयार की है, ये ये काफ़ी मिट्टी मैं एक साथ तैयार कर लेती हूँ। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस पॉट में मैं लगा रही हूँ। और मिट्टियों को बिल्कुल आप हाथ से मसल कर बिल्कुल भुरभुरा कर लें। जितनी भुरभुरी मिट्टी होगी उतना अच्छा होगा, क्योंकि एक बार अगर हमने मिट्टी तैयार कर ली है तो बार बार हमें उसमें कंपोस्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये पूरा Plant फूलों से भर जाएगा और इसमें स्पेस भी नहीं बचेगा। तो हम बाद में इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र दें। लिक्विड फर्टिलाइज़र में मैं देती हूँ अपने पौधों को मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र, जिससे मेरे Plant की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। तो इस ढंग से आप भी अपने पौधों को मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र दें और अधिक से अधिक Flowering लें। जब ये फ्लावर आपके सूख जाएं तो आप इनको कट करते रहें, समय समय पर कट करते रहेंगे तो बहुत अच्छी Flowering होती है और उससे नई ब्रांच निकल के आएगी और आपका Plant फूलों से भरा रहेगा। पिंचिंग करनी बहुत ज़रूरी है Plant में। पिंचिंग नहीं करेंगे, कटिंग नहीं करेंगे तो Plant आपका लंबा लंबा सा हो जाएगा और इतना ज़्यादा खूबसूरत भी नहीं दिखाई देगा। चलिए लगाते हैं दोस्तों। ये मैंने मटकी ले ली है और देखिए इसमें ड्रेनेज में रख दिया है मैंने एक पत्थर का टुकड़ा और इस मिट्टी को मैं भर लूँगी। कोई भी पौधा लगाने से पहले गमले को आप साफ़ सुथरा कर लें। साफ कर गमले में ही आप अगर आप गीले और काई लगे गमलों में ही लगा देंगे तो उससे फंगस लगने का डर रहता है। गमले को मैंने पूरी तरह से खाली करके साफ़ किया है और इसमें मैंने पहले काफ़ी पौधे लगाए हुए थे, वो भी आपको दिखाए थे। और इस समय मैंने ये पौधे दूसरे गमले में ट्रांसफ़र कर दिए, इनको सुखाकर पेंट किया है और अब मैं इसे लगा रही हूँ। इसे भी बिल्कुल हल्के हाथों से लगाएं क्योंकि इसकी जो रूट होती है बहुत बारीक सी होती है और वो एकदम टूटने का डर रहता है। तो हल्के हाथों से आप पॉलीथीन को निकालें या कट भी कर सकते हैं इनको और नीचे खिसका कर आप पूरी अच्छे ढंग से निकालें। और ये जब वहाँ से आता है तो उसमें रेतीली मिट्टी पे लगा रहता है, भुरभुरी रेतीली मिट्टी होती है, तो बहुत आसानी से आप इस पॉलीथीन को निकालें। देखिए, और मैं बिल्कुल इसको छेड़ूंगी नहीं क्योंकि अगर थोड़ा सा भी वो किया तो सूख जाएगा ये पौधा और इसको ऐसे ही लगा देंगे। इस ढंग से मैं सारे ही पौधे ऐसे ही लगा लूँगी और अब इसे हम मिट्टी डाल देंगे। आज मैंने काफ़ी पौधे लगाए हुए हैं और सुबह से मैं पौधे लगा रही हूँ। तो एक पौधा आपको लगाते हुए दिखाती हूँ कि इस ढंग से मैंने petunia लगाई है और मुझे काफ़ी थोड़ा टाइम निकल गया है और स्वास्थ्य खराब होने के कारण मैं पौधे नहीं लगा पाई इस बार। ये देखिए, तो अब ये दूसरी मटकी है, इसमें भी मैं पौधे लगाते हुए दिखा रही हूँ। इसी ढंग से मैंने सारी ही तैयार कर ली, सारी मिट्टी तैयार कर ली है और अब मैं दूसरा पौधा इसमें लगा रही हूँ। ये देखिए, इस ढंग से हम निकाल लेंगे और ऐसे ही रख देंगे, क्योंकि हम ज़रा सा भी छेड़ेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा पौधा। और पौधे देखिए कितने हेल्दी हैं, कितने साफ, काफ़ी अच्छे पौधे हैं मेरे। इस ढंग से petunia को आप लगाकर हैंग कर सकते हैं और इसे सन लविंग प्लांट है, आप इसे धूप में रखें। जितनी तेज़ धूप में petunia होगी उतनी अच्छी Flowering करता रहेगा। इस ढंग से petunia को आप लगा सकते हैं। अब ये मैं इसमें पानी डालकर इसको बिल्कुल काफ़ी पानी डाल दूंगी और इसे लगा दूंगी। इसके बाद इसे मैं एक हफ्ते में फिर मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र इस पौधों को दूंगी। इस ढंग से मैंने सारे ही पौधे लगा लिए हैं। देखिए सारे पौधे में इस ढंग से आप ये अभी petunia लगा सकते हैं। petunia अक्टूबर से शुरू हो जाता है लगाना, आप इसे जनवरी तक आराम से लगा सकते हैं और ये मईतक Flowering करती है। तो काफ़ी लंबे समय तक ये Flowering करती है। तो इस समय भी आप petunia लगा सकते हैं जनवरी में और काफ़ी लंबे समय तक इससे Flowering ले सकते हैं। देखिए इस ढंग से आप लगाइए। सर्दियों में मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, उससे ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। और समय समय पर कटिंग करना, मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र इसको लिक्विड फॉर्म में देना, जिससे कि प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। और इन इनको आप धूप में रखें तो आपके वहाँ काफ़ी अच्छी वहाँ काफ़ी अच्छी Flowering होगी। और देखिए इस ढंग से आप सारे प्लांट लगा लें। इस समय आप petunia लगा सकते हैं, क्योंकि सर्दियाँ काफ़ी पड़ रही हैं तो petunia की काफ़ी वैरायटी इस समय मिल जाएंगी और ये मई जून तक Flowering करेगा। दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं आपको अपने ऐसे ही फ्लावर प्लांट दिखा सकूं। देखिए कितने खूबसूरत कलर हैं इसके। Thank you.